गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हैं सब? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे। देखो गुलाब कितने प्यारे से खिल रहे हैं। मैं ऊपर आई थी तो देखा गुलाब खिले हुए हैं सुंदर से। और अब शुरू हो जाता है, जो दुल्हन तैयार होकर गई थी ना इस रूम में, उसका सामान फैला हुआ पड़ा है सारे में। आज रेनू के साथ मैं भी ऊपर आई हूँ ताकि अच्छे से सफाई करवाऊँ, किसी का सामान ना मतलब छूटना नहीं चाहिए। मगर चेक करके सब रख दूँगी बैग में, जब उनको फुर्सत मिलेगी वो तब ले जाएंगे। तो अभी मैं आई थी ऊपर इनका सामान पैक करके चेक करके, इसमें ये आएगा नहीं क्योंकि उन्होंने ऐसे ही भर रखा है, लड़की ऐसे ही भर के चली गई थी। रात को लगभग ग्यारह सवा ग्यारह बजे गई हैं वो यहाँ से, ग्यारह बज रहे थे जब मैंने आपको वीडियो दी ना उस समय। जब मैं <clears throat> पहले गई जब तो साढ़े दस बज रहे थे, लेकिन दोबारा जब वो गाड़ी लेने आई तब तक ग्यारह बज गए थे। तो बस ये नेक्स्ट डे का वीडियो है। मैं नेक्स्ट डे ऊपर आई तो मैंने देखा कि ज़्यादा फैल रहा है, तो फिर मैंने खुद ही साफ़ किया सारे में अच्छे से, उनका सब सामान पैक करके रख दिया। ये तो रख दो, जब उन्हें फुर्सत होगी ले जाएंगे। वो उसी दिन मतलब नेक्स्ट डे शाम को, वीडियो तो मैं बाद में आपको दे रही हूँ, नेक्स्ट डे शाम को ही ले गए थे वो इसको। और ये जो नेल पेंट रखी है ये मेरी है, क्योंकि बच्चे आए थे नीचे कि आंटी हम भूल आए नेल पेंट, हमें नेल पेंट दे दो, शायद उसकी फ्रेंड्स ने लगाई होगी या जो भी है। अब बेड वगैरह भी मैं अच्छे से बना दूँगी, क्योंकि ना पन्नियाँ वगैरह इतनी हो जाती हैं, और ये उन्हीं उन्हीं के सब सामानों की पन्नियाँ हैं, क्योंकि <laughs> इस रूम में अब अभी नहीं रहता तो गंदा तो होता ही नहीं है, ऐसे ही पड़ा रहता है। और आज सफाई करके भी अच्छा लगा, क्योंकि इस रूम में बस ऐसे ही आओ, झाड़ू लगाओ, पोछा लगाओ, बंद कर दो, क्योंकि कोई सोता नहीं है, कोई ऊपर आता नहीं है, तो गंदा भी नहीं होता है। बच्चे यहाँ तैयार हुए तो थोड़ा सा हमें भी काम मिल गया इस बहाने। और शादी वाले घर में देखो भीड़ भाड़ होती है, इतना अकेलापन नहीं मिल पाता है। दुल्हन को तो बिल्कुल ही है सेपरेट रूम चाहिए होता है, तो इसलिए वो यहाँ पे तैयार हो गई थी। और दे- <clears throat> देख सकते हैं आप, मैं पायदान वगैरह भी बाहर निकलवा रही हूँ, रग्स भी बाहर निकाल के झाड़ देंगे, इतने में सोफ़ा वगैरह झाड़ के सब सेट कर दूँगी।
पन्नियाँ ही पन्नियाँ हो रही सारे में। और एक बार चेक भी कर लेना है ना रेनू, कभी किसी का कुछ हो।
हाँ दीदी। हाँ हाँ हाँ, एक डांट से भी तो होती है भी।
हाँ चेक कर लेना इनका, इसमें ही रख देंगे वापस, कुछ होगा तो, है ना।
हाँ। ठीक है।
पन्नी सी में भर दूँ ये तो।
सारा साफ करके इसमें भर दो और किसी का कुछ सामान हो तो दे देंगे वापस, ठीक है?
हम्म। ठीक। ये छोटी मोटी सी चिमटी पिमटी भी हटा दूँ या रख दूँ?
हाँ सब नहीं, सब फेंक देना, कुछ नहीं रखो, चिमटी तो बतेरी पड़ी है नीचे। बिन वगैरह तो छूट ही जाती है बालों में लगाने वाले।
नहीं कह रही ना इनको। हाँ। लो बहुत हो गया।
अब मैं ऊपर थी तो मैंने सोचा चलो इनकी भी थोड़ी सी साफ़ सफाई कर देती हूँ। गमलों की थोड़े तो सूख भी रहे थे, तो मैंने सोचा पहले इन पे सब पे कपड़ा लगा देती हूँ, क्योंकि जो सिरेमिक के हैं ना उन पे बाहर कपड़ा लगाते ही चमक सी आ जाती है। तो ये इधर रख दूँगी मैं, क्योंकि ये पेड़ काफ़ी अच्छे चल गए हैं। और ये मैं किसी से लेके आई थी रोड साइड से, कहीं लगे हुए थे तो वहाँ से तोड़ के लाई थी दो तीन टहनी, ये बड़े सुंदर चल गए हैं इसमें। अभी इनमें सब मैं साफ़ करके पानी भी दूंगी बारी बारी से अच्छे से। और सर्दियों के मौसम में मैं पानी थोड़ा सा कम दे रही हूँ, जब गमले बिल्कुल सूख जाते हैं ना मट्टी, तब पानी देती हूँ, तो उससे ना इनके ख़राब होने के चांसेस थोड़े कम रहते हैं। और जो सिरेमिक वाले ये पांच पोट है मेरे पास, छः हैं, तो ये मैंने इधर ही रख रखे हैं। और देखो इन पर हल्का सा कपड़ा लगा दो बाहर की साइड, तो इनमें चमक सी आ जाती है। नहीं तो जैसे पानी गिर जाता है तो बूंदों के निशान से हो जाते हैं पानी के।
और पत्तियों पे भी मैंने हल्का हल्का सा कपड़ा लगा दिया तो पत्तियों पे जो धूल थी वो भी झड़ गई है। और इनमें सब में मैं पानी भर के अभी मतलब एकदम फुल फिल करके जब रखूँगी इन्हें यहाँ पे तो उससे ये फिर लगभग पंद्रह दिन तक चलते रहेंगे। अब पानी में इस तरह दूँगी इनमें, जैसे यहाँ भरा है अच्छे से, धुल भी जाएँगे वॉश बेसिन में इसमें। और ये इनके पत्तों पर जो धूल वगैरह है इसे भी छुटा दूँगी। और बिल्कुल फुल करके अगर पानी टपकना होगा इनमें से तो यहीं टपक लेगा, स्टैंड पर नहीं टपकेगा। तो ऐसे ही बारी बारी से मैं सारे, ये पर्पल हार्ड है जो मैंने लगाया था कटिंग से, चल गया है, लेकिन सर्दियों में इसकी मतलब थोड़ी सी सभी पौधों की ग्रोथ कम हो जाती है सर्दियों में, पत्तियाँ भी गिराने लगते हैं, लेकिन ठीक चल रहा है ये। नीचे भी है एक, और ये अजवाइन के तीन चार पौधे हैं मेरे पास, ये भी मैं लाई थी कटिंग से लगाए, सब ग्रो हो गए हैं।
रोज कैसे लगी है? बस तो पहले पोछा लगा लो है ना?
सर्दियों में थोड़ा कम चल रहे हैं, आपका जो सीजन आएगा ना बारिश वाला, उसमें बड़े अच्छे चलेंगे। ये भी मैंने कटिंग लगाई थी, ये भी बहुत अच्छी चल रही है। ये ये वाला पर्पल वाला पौधा तो मेरे घर में है, उसी की कटिंग लगाई थी इस वाले गमले में मैंने, अच्छा चल रहा है ये भी। तो अभी जैसे सूखे पड़े हैं ना, तो इनके किनारों में थोड़ा थोड़ा सा मैं देख रही हूँ कि पानी नीचे से ज़्यादा ड्रेन ना हो, अगर ड्रेन हो रहा है तो उसको मैं थोड़ी देर यहीं रख दे रही हूँ। और ये है चाइनीज वाला एलोवेरा, ये मैंने दो स्टेम लगाई थी इसकी, अब इसमें से दो या तीन और निकल आई हैं। ये वाला पौधा है जो वो बोलते हैं, क्या बोलते हैं, lemon lemon grass, lemon tea भी कह सकते हैं आप, लेमन ग्रास बोलते हैं इसको। ये भी अच्छा चल रहा है। छोटे छोटे हैं तो इसलिए मैंने छोटे वाले पोट में ही लगा रखे हैं। और ये स्नैक प्लांट है, छोटे वाली वैरायटी है इसकी, तो ये भी खूब फुलफिल हो रहा है, इसको भी मैं अभी सेपरेट करूँगी। और ये वाला भी देखिए कितना सुंदर, ये तो इतना ज़्यादा बढ़ता है कटिंग से, ये मैंने एक लिया था, इससे मैंने बहुत सारे पौधे बना रखे हैं। ये वाले, इनमें भी मैंने पानी दे दिया है, पूरा पानी सूख जाए।
और मेरी मैं हो गया नुकसान?
देखो नुकसान हो गया है, कर तो रही थी फ़ायदा।
हो गया नुकसान।
टूट गया है गमला, हाथ से छूट गया है। कितना प्यारा सा मनी प्लांट हो रहा था इसमें, देखो देखो कितनी रूट बाउंड हो रही है। इसके लिए एक गमला लेके आना पड़ेगा आज मेरे को।
कर दिया है नुकसान।
तो अभी गमला मैंने सोचा जब तक गमला लाऊंगी तो पौधा ख़राब हो जाएगा, क्योंकि इसकी जड़ें ही जड़ें ज़्यादा हो रही हैं। तो अभी ये जो मैंने गेंदे लिए थे ना, वो बहुत ज़्यादा नहीं चल रहे थे, तो गेंदा मैंने इसमें से निकाल दिया है। अब मेरे पास ये मट्टी वाला ही एक गमला था, तो इसकी जड़ें मैं इसी में रख दूँगी, मतलब इसे इसमें लगा दूँगी, जितना चलेगा चलेगा, जब गमला आएगा तब नए में लगाएंगे। और मैंने ये डंडियाँ लगाई दो इसमें, कीन पे इसको लपेट देती हूँ, लेकिन सेटिंग सी नहीं हुई है अच्छे से, तो मैंने डंडियाँ निकाल दी हैं इसकी। और ऐसे ही इसको लगा दूँगी और अच्छे से पानी दे के रख दूँगी कि पहले ये अपनी जड़ पकड़ ले, उसके बाद देखूँगी इसमें वो लगाऊंगी, क्या बोलते हैं, मॉस स्टिक। काफ़ी अच्छा हो रहा है ये, और बहुत छोटे से गमले में था, बिल्कुल चार या पाँच इंच वाला गमला था। और वो मैं लेके आ रही थी पानी देने के लिए, इसको धुलने के लिए, वो मेरे हाथ से छूट गया। क्रैक तो उसमें आ रहे थे, लेकिन टूट जाएगा ये नहीं पता था। अब टूट गया तो क्या कर सकते हैं। अब मैंने इसमें लगा के इसको पानी वानी दे के यहीं पर रख दिया है। एसी के ऊपर ही रखा था वो वाला गमला भी, आपने देखा होगा पहले एक दो वीडियो में। तो मैंने ये वाला फिर लगा के यहीं रख दिया कि जब ये थोड़ा जड़ अच्छे से ग्रो करने लगेगा तब मैं इसको दूसरे वाले में शिफ्ट कर लूँगी, फैंसी वाला ला के। अभी तो मैंने इसी में लगा के रख दिया ये। अब कर देती हूँ, क्योंकि वाश बेसिन मैंने काफ़ी गंदी कर दिया तो इसे भी साफ़ कर देती हूँ। और अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर देना, और अगर channel पे पहली बार आए हैं तो channel को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आपको मेरी वीडियो, बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरी वीडियो सबसे पहले मिले। तो मिलते हैं फिर नई वीडियो के साथ। खुश रहिए, मस्त रहिए, खुशियाँ बांटिए और खुशियाँ पाइए। राधे राधे, राधे राधे।